नमस्कार शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं डॉक्टर कपिल गौतम, सहायक आचार्य संस्कृत विभाग, मानविकी एवं समाज विज्ञान विद्यापीठ, वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा, आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। हम आज इस शिक्षण की श्रृंखला में अध्ययन करने जा रहे हैं पाठ 11 ब्रह्म, जो भारतीय दर्शन कोड 347 पाठ पुस्तक दो का अंश है। हम जब किसी भी सिद्धांत का अध्ययन करते हैं तो हम सबसे पहले इस चीज़ का अध्ययन करते हैं कि वह जो सिद्धांत है, वह किस दर्शन का अंग है, वह किस दर्शन की शाखा है, वह प्रत्यय किस दर्शन में प्रोक्त है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि दर्शन क्या है। दर्शन शब्द दृश्य धातु और ल्युट प्रत्यय से बना है। ल्युट प्रत्यय जो है, वो कर्ण अर्थ में प्रयुक्त होता है। तो इसका जो अर्थ होगा, दर्शन का अर्थ होगा, वो होगा दृश्यते अनेनेति दर्शनम। अर्थात दृश्यते देखा जाता है, अनेन जिसके द्वारा इति दर्शनम। जिसके द्वारा देखा जाता है वह दर्शन है। अर्थात वह साधन जिससे देखा जाए वह दर्शन है। क्या देखा जाए? तत्व को देखा जाए। तो वह साधन जिससे तत्व को देखा जाए। अब वह साधन क्या है? वह साधन है शास्त्र। अतः वह शास्त्र रूपी साधन जिससे तत्व को देखा जाए, जाना जाए, वह साधन दर्शन कहलाता है। अब जब हम भारतीय दर्शन की चर्चा करते हैं तो भारतीय दर्शन जो है वो मूलतः दो भागों में विभक्त है। पहला है नास्तिक दर्शन और दूसरा है आस्तिक दर्शन। नास्तिक दर्शन से आशय है कि वह दर्शन की शाखाएँ, वे दर्शन के संप्रदाय जो तत्व के ज्ञान में वेद को प्रामाणिक नहीं मानते हैं। कौन कौन सी शाखाएँ वेद को प्रामाणिक नहीं मानती? एक चारवाक, दूसरा जैन और तीसरा बौद्ध। ये तीनों दर्शन के संप्रदाय हैं जो तत्व के ज्ञान में वेद की प्रामाणिकता को स्वीकार नहीं करते हैं। दूसरा जो शाखा है वो है आस्तिक दर्शन। आस्तिक दर्शन जो है वो वेद को की प्रामाणिकता को स्वीकार करता है। अर्थात यदि आपको तत्व ज्ञान करना है तो आपको वेद की प्रामाणिकता को स्वीकार करना पड़ेगा या वेद को प्रमाण के रूप में स्वीकार करना पड़ेगा। यह आस्तिक दर्शन का मूल उद्देश्य है। अब आस्तिक दर्शन जो है उसमें षड दर्शन आते हैं।
सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन, वैशेषिक दर्शन, पूर्व मीमांसा तथा उत्तर मीमांसा। सांख्य दर्शन जो है वो महर्षि कपिल द्वारा प्रोक्त है। सांख्य सूत्र जो सांख्य दर्शन का प्रतिनिधि ग्रंथ है वह महर्षि कपिल द्वारा लिखा गया है। अतः सांख्य दर्शन जो है उसके प्रवर्तक जो है वो महर्षि कपिल हैं। इसी प्रकार योग दर्शन जो है उसके प्रवर्तक महर्षि पतंजलि हैं, जिन्होंने योग सूत्र की रचना की है। न्याय दर्शन महर्षि गौतम द्वारा प्रणीत है, जिसमें न्याय सूत्र उसका प्रतिनिधि ग्रंथ है। उसी प्रकार वैशेषिक दर्शन का प्रतिनिधि ग्रंथ है वैशेषिक सूत्र, जो कणाद द्वारा प्रोक्त है, कणाद द्वारा प्रणीत है। पूर्व मीमांसा या मीमांसा दर्शन जो है उसका प्रतिनिधि ग्रंथ है जैमिनीकृत जैमिनी सूत्र या मीमांसा सूत्र भी जिनको कहते हैं। दूसरा है उत्तर मीमांसा। इस उत्तर मीमांसा को ही वेदांत कहते हैं और इसका प्रतिनिधि ग्रंथ है ब्रह्मसूत्र, जिसके प्रणेता है बादरायण। इस प्रकार जो ये षड दर्शन अर्थात जो छह दर्शन है, ये तत्व ज्ञान में वेद की प्रामाणिकता को स्वीकार करते हैं, इसलिए ये आस्तिक दर्शन कहे गए हैं। अब जो उत्तर मीमांसा है जिसको वेदांत कहते हैं, इसमें भी चार संप्रदाय प्रमुख रूप से आते हैं। पहला आता है अद्वैत वेदांत, दूसरा आता है विशिष्टाद्वैत वेदांत, तीसरा आता है द्वैताद्वैत वेदांत और चौथा आता है शुद्धाद्वैत वेदांत। तो हम अब जो है वो अद्वैत वेदांत पर चर्चा करने जा रहे हैं। अद्वैत वेदांत के प्रमुख प्रत्यय जो है ब्रह्म, उस पर चर्चा करने जा रहे हैं, जो अद्वैत वेदांत का आधार है, जो अद्वैत वेदांत का मूल सिद्धांत है, जो अद्वैत वेदांत का केंद्रीय भाव है। अब हम इस पाठ का जब अध्ययन करेंगे तो इस पाठ के उद्देश्य क्या है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ब्रह्म शब्द का क्या अर्थ है, क्योंकि ब्रह्म इसका केंद्रीय भाव है। तो ब्रह्म शब्द कहते किसको हैं, ब्रह्म शब्द से क्या आशय है, ब्रह्म शब्द से क्या अभिप्राय है, यह समझेंगे। साथ ही हम यह समझेंगे कि जो ब्रह्म है वो आत्मा से पृथक नहीं है, अर्थात आत्मा को ही ब्रह्म कहते हैं। तो फिर आत्मा किसको कहते हैं? तो आत्मा के, आत्मा जो है उसके शब्द का अर्थ भी हम जानेंगे। फिर हम जानेंगे कि लक्षण किसे कहते हैं। देखिए, शास्त्र की त्रिविधा प्रवृत्ति होती है। त्रिविधा चास्य शास्त्रस्य प्रवृत्ति ही, कि शास्त्र की जो प्रवृत्ति है वो त्रिविध होती है। सबसे पहले किसी भी वस्तु का कथन कहा जाता है नाम से। नाम वास्त, नाम मात्र वस्तु संकीर्तनम उद्देश्य है, अर्थात उद्देश्य पहले कहा जाता है। उसके पश्चात उस वस्तु का या उस पदार्थ का लक्षण कहा जाता है कि उसका लक्षण क्या है। फिर उस लक्षण की परीक्षा की जाती है। तो उद्देश्य, लक्षण और परीक्षा, ये तीन चीजें होती है। तो हम लक्षण किसे कहते हैं यह जानेंगे, यह भी इस पाठ का उद्देश्य है। साथ ही हम यह जानेंगे कि लक्षण के भेद कितने माने गए हैं दर्शन में। दर्शन में लक्षण के मुख्यतः दो भेद माने गए हैं, एक है स्वरूप लक्षण और दूसरा है तटस्थ लक्षण।
अब स्वरूप लक्षण, ब्रह्म का स्वरूप लक्षण क्या है और ब्रह्म का तटस्थ लक्षण क्या है, ये भी हम इस पाठ के अध्ययन के दौरान जानेंगे। साथ ही हम यह जानेंगे कि जो ब्रह्म है उसके द्विविध रूप जो हैं, ब्रह्म के दो रूप अद्वैत वेदांत में कहे गए हैं, एक है निर्गुण ब्रह्म और एक है सगुण ब्रह्म। तो निर्गुण ब्रह्म का स्वरूप क्या है, निर्गुण ब्रह्म कैसा होता है, निर्गुण ब्रह्म का अध्ययन क्यों करना चाहिए, निर्गुण ब्रह्म का ध्यान क्यों करना चाहिए। दूसरा, सगुण ब्रह्म का क्या स्वरूप है, सगुण ब्रह्म किसे कहते हैं, और क्या निर्गुण ब्रह्म और सगुण ब्रह्म दोनों में अंतर है या निर्गुण ब्रह्म ही सगुण ब्रह्म के रूप में प्रकट होता है। इसका अध्ययन हम इस पाठ के अध्ययन के दौरान करेंगे। तो ये इस जो पाठ था उसके उद्देश्य थे। अब हम सबसे पहले चर्चा करते हैं कि ब्रह्म शब्द का क्या अर्थ है। देखिए, जो ब्रह्म शब्द है यह बृहद धातु और मनिन प्रत्यय से ब्रह्म बना है। बृहत्वात् बृंगणत्वाच्च आत्मेव ब्रह्मेति गीयते, अर्थात बृहत होने के कारण और बृंगण के कारण आत्मा को ही ब्रह्म कहा जाता है। आत्मा को ही ब्रह्म कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि बृहत होने के कारण और बृंगण होने के कारण। यहाँ पर दो शब्द प्रयोग किए हैं, बृहत्वात् बृंगणत्वात्। तो बृहत किसे कहते हैं? जो महान हो। बृहत मतलब बड़ा, महान। आत्मा से महान कोई नहीं है। इस संसार में आत्मा से बढ़कर कोई वस्तु नहीं है। आत्मा ही इस संपूर्ण विश्व को अपने अंदर समाविष्ट करती है और संपूर्ण विश्व आत्म तत्व से ही प्रवृत्त हुआ है, आत्म तत्व से ही उत्पन्न हुआ है। इसलिए आत्मा महान है। इसलिए आत्मा बृहत होने के कारण ब्रह्म कही जाती है। एक बात। दूसरी बात, आत्मा बृंगण होने के कारण ब्रह्म कही जाती है। बृंगण का अर्थ क्या होता है? सर्वव्यापक होना। आत्मा अपने में सभी को समाहित करता है, इसीलिए आत्मा को ब्रह्म कहा जाता है। किस प्रकार? आकाश के समान। आकाश जो है वो सभी जगह व्याप्त है। आकाश कमरे के अंदर भी व्याप्त है, स्पेस जिसको हम कहते हैं, स्पेस जो है वो रूम के अंदर भी होता है, कमरे में भी होता है और कमरे के बाहर भी होता है। आकाश सभी जगह जिस प्रकार व्याप्त है, उसी प्रकार जो आत्म तत्व है वो सर्वव्यापक है, बृंगण है। इसलिए आत्मा बृंगण होने के कारण, सर्वव्यापक होने के कारण ब्रह्म कही जाती है। अब हमने ये देखा कि आत्मा जो है उसको ब्रह्म कहते हैं। तो आत्मा किसको कहते हैं? आत्मा जो है वो अत धातु मनिन प्रत्यय से आत्मा शब्द की उत्पत्ति हुई है। और अत धातु जो है वो किस अर्थ में प्रयुक्त होती है? अत सातत्य गमने, अर्थात निरंतर गमन करने में अत धातु का प्रयोग होता है। अतति गमति सातत्य भावेन जगतादि अवस्थासु अनुवर्तते सा आत्मा। अर्थात देखिए, आत्मा जो है वो जब हम सोते हैं, जब हम शयन करते हैं तब भी आत्मा होती है, और जब हम जागते हैं तब भी आत्मा होती है, और जब हम स्वप्न देखते हैं तब भी आत्मा होती है। अर्थात आत्मा जो है वो जागृत अवस्था में भी है, आत्मा जो है वो स्वप्नावस्था में भी है और आत्मा जो है वो निद्रावस्था में भी है, जिसको हम कहते हैं सुषुप्ति की अवस्था। इसलिए कहते हैं अतति गमति सातत्य भावेन, अर्थात जो जो वस्तु निरंतर रूप से सातत्य भावेन, निरंतर रूप से गमन करती है, किसमें? जागतादि अवस्थासु, अर्थात जागृत, स्वप्न और सुषुप्ति अवस्थाओं में जो निरंतर रूप से गमन करती है वह आत्मा है। अद्वैत वेदांत का एक ग्रंथ है बृहदारण्यकोपनिषद भाष्य वार्तिक, जिसके जो प्रणेता हैं वो हैं सुरेश्वराचार्य। उन्होंने भी आत्मा की यही व्याख्या की है। उन्होंने आत्मा के लिए बताया है, यच्चाप्नोति यदादत्ते यच्चाति विषयानि है यच्चास्य संततो भाव तस्माद आत्मेति कीर्त्यते। अर्थात यच्चाप्नोति, जो व्याप्त करता है, जो समस्त वस्तुओं को अपने अंदर व्याप्त करता है, आकाश के समान, जिस प्रकार आकाश सभी जगह व्याप्त है, आकाश खेत में भी है, आकाश कमरे में भी है, आकाश जो है वो झील में भी है, आकाश सभी जगह जिस प्रकार व्याप्त है, उसी प्रकार यच्चाप्नोति, जो सभी को व्याप्त करता है, यदादत्ते, जो ग्रहण करता है, अर्थात हमारे द्वारा जो भी ज्ञान किया जाता है, जैसे आपने घड़े का ज्ञान किया, जैसे आपने कपड़े का ज्ञान किया, जैसे आपने शास्त्र का ज्ञान किया, जैसे आपने कर्म का ज्ञान किया, तो ये सब इन ज्ञानों को ग्रहण करता है वो। यदादत्ते यच्चाति, जिन विषयों का हम उपभोग करते हैं, चाहे हम हमारी नौकरी का उपभोग करते हैं, चाहे हम हमारे भोजन का उपभोग करते हैं, चाहे हम हमारे विषयों का उपभोग करते हैं, तो ये जो संपूर्ण विषयों का उपभोग करता है, जो पदार्थ समस्त विषयों का उपभोग करता है, यच्चाति विषयानि है, यच्चास्य संततो भाव है, और जिसकी सदैव सत्ता बनी रहती है, तस्माद आत्मेति कीर्त्यते, उस तत्व को आत्मा कहा जाता है। उस तत्व को आत्मा कहा जाता है जो आकाश के समान सर्वव्यापक है, जो समस्त विषयों को ग्रहण करता है, जो समस्त विषयों का उपभोग करता है और जिसकी सत्ता जागृत, स्वप्न, निद्रा समस्त अवस्थाओं में बनी रहती है, उसे हम कहते हैं आत्मा। अब हमने देखा कि ब्रह्म को आत्मा क्यों कहा जाता है, आत्मा को ब्रह्म क्यों कहा जाता है और आत्मा कहते किसको हैं, ये दो चीजें हमने भी जान ली। अब हम चलते हैं इनके ब्रह्म के लक्षण पर। पर ब्रह्म के लक्षण को जानने से पहले उस लक्षण को जानना जरूरी है। लक्षण कहते किसको हैं? वस्तुतः लक्षण जो है, लक्षण का लक्षण जो है वो तो ये है असाधारण धर्मो लक्षणम। पर इससे जानने से पहले हम एक लक्षण को और जान लेते हैं। लक्षण का एक लक्षण और है, लक्षण का भी लक्षण होता है, तो लक्षण का एक लक्षण है कि लक्षण उसको कहते हैं जो तीन प्रकार के दोषों से रहित होता है।
दोषत्रय रहितो लक्षणम। तीन प्रकार के दोषों से लक्षण रहित होता है। अर्थात लक्षण, आदर्श लक्षण उसी को कहते हैं जिसमें तीन प्रकार के दोष नहीं पाए जाते हों। वो तीन प्रकार के दोष कौन से हैं? पहला है अव्याप्ति दोष, अर्थात जो लक्षण लक्ष्य के एक देश में रहता है वह लक्षण अव्याप्ति दोष कहा जाता है। कहने का मतलब है कि यदि आप किसी वस्तु का लक्षण कर रहे हैं और वह उस वस्तु के केवल एक ही भाग में पाए जाते हो, समस्त भागों में नहीं पाया जाता हो, तो उसको हम कहते हैं अव्याप्ति दोष। लक्ष्यिक देशावृत्तित्वम अव्याप्ति ही। उदाहरण क्या है? चित्रत्वम गोत्वम, कि गाय उसे कहते हैं जो चितकबरी होती है। अब चितकबरापन जो है वो सभी गायों में नहीं पाया जा-, जाता। हो सकता है कुछ गायें चितकबरी होती है, अर्थात चितकबरी का मतलब होता है कि जो गायें जिन पर स्पॉट होते हैं, जैसे कोई गाय है जिस पर ब्लैक ब्लैक स्पॉट है, that is called चितकबरा, ठीक है। तो चितकबरा जो है वो किसी एक गाय में पाया जा सकता है, समस्त गायों में नहीं पाया जाता। हो सकता है कोई गाय सफेद हो, हो सकता है कोई गाय जो है वो काली हो, समस्त गायें चितकबरी नहीं होती। अतः यह जो लक्षण है चित्रत्वम गोत्वम, कि चितकबरापन गाय का लक्षण है, यह लक्षण अव्याप्ति दोष से ग्रस्त है। दूसरा जो दोष है वो है अतिव्याप्ति दोष। लक्ष्य वृत्तित्व सति अलक्ष्य वृत्तित्वम अतिव्याप्ति ही, अर्थात जो लक्षण लक्ष्य में तो रहे ही, अलक्ष्य में भी रहे। कहने का आशय है कि जिसका लक्षण आप करने जा रहे हो वह उस वस्तु में भी पाए जाते हो और उससे अतिरिक्त अन्य वस्तु में भी पाया जाता हो, तो वह लक्षण अतिव्याप्ति दोष से ग्रस्त हो जाता है। जैसे श्रृंगित्वम गोत्वम, कि जिसके सींग होते हैं वह गाय होती है। अब ये जो सींग होने का जो लक्षण है गाय का, यह बकरी में भी व्याप्त है, यह भैंस में भी व्याप्त है, तो यह जो लक्षण है यह अतिव्याप्ति दोष से ग्रस्त हो गया। तो लक्षण को अतिव्याप्ति दोष से भी मुक्त होना चाहिए। तीसरा जो लक्षण है वो है असंभव दोष। जो लक्षण लक्ष्य वस्तु में, में ही नहीं रहता है, ऐसा लक्षण असंभव दोष से ग्रस्त होता है। अर्थात आप किसी वस्तु का लक्षण कर रहे हैं और वह लक्षण उस वस्तु में ही घटित नहीं होता हो, तो उस लक्षण को हम कहते हैं असंभव दोष। उदाहरण के लिए मनुष्यत्वम गोत्वम, कि मनुष्यता होना ही गो का लक्षण है। अब मनुष्यत्व जो है वो तो मनुष्य में पाया जाता है, गायों में नहीं पाया जाता है, इसलिए यह लक्षण जो है वो असंभव दोष से ग्रस्त हो गया। कहने का अभिप्राय यह है कि जो लक्षण है उसको अव्याप्ति, अतिव्याप्ति और असंभव इन त्रिविध दोषों से रहित होना चाहिए। इसीलिए दोषत्रय रहितो लक्षणम, कि लक्षण वह होता है जो तीन दोषों से रहित हो। अब लक्षण का एक लक्षण और है असाधारण धर्मो लक्षणम।
कि लक्षण वह धर्म है जो असाधारण होता है, जो केवल उसी वस्तु में पाया जाता है, उसके अतिरिक्त किसी दूसरी वस्तु में नहीं पाया जाता। उस वस्तु में रहते हुए अन्य वस्तुओं से उसको पृथक करता है, उसको हम कहते हैं असाधारण धर्म, है ना। उदाहरण के लिए अब गाय का जब हमको लक्षण करना हो तो हमको करना चाहिए शासनादिमत्वम गोत्वम। किस गाय उसको कहते हैं जो शासनादिमान हो। शासना किसको कहते हैं? आपने गाय को जब देखा होगा तब गाय के मुंह से लेकर के और उसके पैरों तक एक लटकती हुई वस्तु होती है, उसको हम कहते हैं सासना, और वो केवल गाय में ही पाई जाती है। तो और नील गाय में भी नहीं पाई जाती है, ना वो बकरी में पाई जाती है, ना वो भैंस में पाई जाती है, वह केवल गाय में ही पाई जाती है। शासनादिमत्वम गोत्वम, इसीलिए गाय का जो वास्तविक लक्षण है वह है शासनादिमत्वम गोत्वम। यह गाय का असाधारण धर्म है जो गाय को अन्य पशुओं से, मनुष्यों से, वृक्षों से, पत्थर से इत्यादि से पृथक करता है, इसलिए हम इसको कहते हैं असाधारण धर्मो लक्षणम। तो लक्षण का लक्षण क्या हुआ? असाधारण धर्मो लक्षणम। अब लक्षण, अभी तक हमने देखा कि लक्षण क्या है। अब लक्षण के प्रकार पर हम चर्चा करते हैं कि लक्षण जो है वो दो प्रकार का होता है। एक होता है स्वरूप लक्षण और एक होता है तटस्थ लक्षण। स्वरूप लक्षण किसे कहते हैं? स्वरूपमेव स्वरूप लक्षणम। वेदांत परिभाषा एक ग्रंथ है अद्वैत वेदांत का, धर्मराजा द्वरीन्द्रकृत। उसमें स्वरूप लक्षण के विषय में कहा गया है स्वरूपमेव स्वरूप लक्षणम, अर्थात वस्तु का जो स्वरूप होता है वही स्वरूप लक्षण होता है। उदाहरण के लिए शक्कर का मधुरता स्वरूप है। क्या शक्कर और मधुरता को एक दूसरे से पृथक किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता। उसी प्रकार खारापन जो है वो नमक का लक्षण है, उसको उससे पृथक नहीं किया जा सकता। तो स्वरूप लक्षण किसे कहते हैं? जो वस्तु का वास्तविक स्वरूप हो। दूसरा लक्षण है तटस्थ लक्षण। तटस्थ लक्षण का लक्षण क्या है? यावल लक्ष्य काले अनवस्थितत्वे सति यदेव व्यावर्तकम तदेव तटस्थ लक्षणम। अर्थात यावत लक्ष्य काले, कि जब तक लक्ष्य काल है तब तक अनवस्थितत्वे सति, जो नहीं रहता है, लक्ष्य काल तक जो नहीं रहे, परंतु यदेव व्यावर्तकम, जो उस वस्तु को अन्य वस्तुओं से पृथक करता है उसको तटस्थ लक्षण कहते हैं। तटस्थ लक्षण उसको कहते हैं जो उस वस्तु को अन्य वस्तुओं से पृथक करता है, है ना, जो उस वस्तु को अन्य वस्तुओं से पृथक करता है, परंतु यावल लक्ष्य काले अनवस्थितत्वे, वह जहां तक वह वस्तु विद्यमान होगी तब तक वह लक्षण नहीं रहता। उदाहरण के लिए गंध पृथ्वी का लक्षण है। अब यह गंध जो पृथ्वी का लक्षण है यह इसको वायु से पृथक करता है। क्यों? क्योंकि वायु का लक्षण क्या है? स्पर्श होना।
रूप रहित स्पर्शवान वायु, अर्थात रूप से रहित और स्पर्श वाली वायु होती है, उससे पृथ्वी को ये पृथक करता है। इसी प्रकार आकाश जो है उसका लक्षण है शब्द होना, तो यह आकाश को जो है ना, आकाश से पृथ्वी को भिन्न करता है। परंतु जब पृथ्वी उत्पन्न होती है, न्याय वैशेषिक जो दर्शन है वह यह कहता है कि उत्पत्ति के समय द्रव्य गुण और क्रिया रहित होता है, यानी पृथ्वी जब उत्पन्न होती है तब उसमें पृथ्वी गंध नामक गुण नहीं होता, जो हमने कहा था यावल लक्ष्य काले अनुवस्थित सती, यानी लक्ष्य का जो उत्पत्ति काल है और लक्ष्य का जो प्रलय काल है, उन दोनों में जो नहीं रहता है परंतु अन्य वस्तुओं से उसको पृथक करता है, उसको हम कहते हैं तटस्थ लक्षण। तो जो पृथ्वी है वह अपनी उत्पत्ति के समय गंध रहित होती है, उसमें गंध नहीं होता, परंतु उत्पत्ति के पश्चात थोड़े समय के पश्चात समवाय संबंध से उसमें गंध रूपी गुण आ जाता है, जो उसको अन्य वस्तुओं से पृथक करता है। अतः गंधवती जो लक्षण है पृथ्वी का, वह तटस्थ लक्षण है। अब हमने देखा कि लक्षण किसको कहते हैं, लक्षण के भेद क्या हैं, और उस प्रक्रम में हमने स्वरूप लक्षण तथा तटस्थ लक्षण की चर्चा की। अब हमारा लक्ष्य है कि वो जो स्वरूप लक्षण है उसको ब्रह्म पर घटित करना, कि ब्रह्म जो है उसका स्वरूप लक्षण क्या हो सकता है। इस विषय में अद्वैत वेदांत में कहा गया है कि तत्र स्वरूप में स्वरूप लक्षणम यथा सत्यादिकम ब्रह्मण है स्वरूप लक्षणम, कि स्वरूप ही वस्तु का स्वरूप लक्षण है। जैसे उदाहरण हमने दिया था कि शक्कर से उसकी मधुरता को पृथक नहीं किया जा सकता, वह उसका स्वरूप है। उसी प्रकार जो ब्रह्म है उसका स्वरूप, उसका लक्षण क्या है? उसका लक्षण है सत रूप होना, सत्ता, चित्त रूप होना, चेतन होना और आनंद रूप होना, अर्थात सुख और दुख से रहित होना। इसके ये तीन लक्षण जो हैं वो स्वरूप लक्षण के अंतर्गत आते हैं। सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म आनंदो ब्रह्मेति विजानात, अर्थात सत्य ज्ञान और अनंत ब्रह्म है, ये जो है ये ब्रह्म का स्वरूप लक्षण है। और आनंद जो है वो ब्रह्म का स्वरूप लक्षण है। आनंद जो है वो सुख और दुख से पृथक होता है। जैसे उदाहरण के लिए जो अग्नि है, उष्णता उसका स्वरूप लक्षण है, प्रकाश जो है वो दीपक का लक्षण है। उसी प्रकार ब्रह्म का स्वरूप लक्षण क्या हो गया? सत, अर्थात सत्ता, उसकी सत्ता त्रिविध कालों में विद्यमान है। ब्रह्म जो है वो भूतकाल में भी है, वर्तमान काल में भी है और भविष्य काल में भी है। ब्रह्म जो है वो चित्त है, चित्त मतलब चेतन है, जड़ नहीं है, चित्त रूप है। तीसरा है आनंद है, अर्थात ब्रह्म जो है वो आनंद स्वरूप है। ब्रह्म जो है ना तो वो सुख रूप है ना ही वो दुख रूप है। ये अभी हमने देखा। साथ ही जो ब्रह्म को हम कहते हैं अखंड, अखंड का मतलब हो गया कि ब्रह्म जो है वह भेदों से रहित है। भेद तीन प्रकार के कहे गए हैं, स्वगत भेद, सजातीय भेद और विजातीय भेद। आप वृक्ष को देखिए, वृक्ष को जब हम देखते हैं तो वृक्ष पर आपको पत्र, पुष्प और फल दिखाई देते हैं। तो वृक्ष जो है वो अपने पत्ते से पृथक होता है। वृक्ष को पत्ता नहीं कह सकते, ना वृक्ष को आप पुष्प कह सकते हो, ना वृक्ष को आप फल कह सकते हो। तो यह जो भेद है वृक्ष के अपने अंदर जो भेद है, इसको हम कहते हैं स्वगत भेद। दूसरा, कोई वृक्ष किसी अन्य वृक्ष से पृथक होता है, जैसे आम का वृक्ष जो है वो बरगद के पेड़ से भिन्न होता है, इसको हम कहते हैं सजातीय भेद। तीसरा, जो पेड़ है वो पत्थर से भिन्न होता है, तो पेड़ का पत्थर से जो भेद है वो विजातीय भेद होता है। ये तीन प्रकार के भेद कहे गए हैं, स्वगत भेद, सजातीय भेद, विजातीय भेद। इसी प्रकार आप जैसे मनुष्य को ही ले लें तो मनुष्य जो है वो अपने बालों से, अपने नाखूनों से और अपनी त्वचा से, ये नहीं कहा जा सकता है कि बाल को मनुष्य कह दे, नहीं, ना ही ये कह सकते कि मनुष्य को त्वचा कहा जा सकता है, ना ही मनुष्य को नख कहा जा सकता है, नाखून नहीं कहा जा सकता। तो ये जो मनुष्य है इसमें स्वगत भेद है। इसी प्रकार एक कमल नाम का जो मनुष्य है वो विमल नाम के मनुष्य से पृथक है, भेद है, तो इसको हम कहते हैं सजातीय भेद, मनुष्य का मनुष्य से भेद। दूसरा, मनुष्य का पत्थर तथा पेड़ से भेद, है ना, ये अचल चीजें हैं और मनुष्य जो है वो चल वस्तु है, तो उसका विजातीय भेद भी है। तो ये तीनों भेद ब्रह्म में नहीं रहते हैं, इसलिए ब्रह्म को क्या कहा गया है? अखंड। ब्रह्म को हम अखंड क्यों कहते हैं? ब्रह्म को हम अखंड इसलिए कहते हैं क्योंकि ब्रह्म में स्वगत, सजातीय और विजातीय भेद नहीं होते हैं। अब हमने अभी तक देखा कि ब्रह्म का स्वरूप लक्षण क्या है। अब हम देखते हैं कि ब्रह्म का तटस्थ लक्षण क्या है। तटस्थ लक्षणम तु यावल लक्ष्य कालम अनवस्थितत्वे सति यदेव व्यावर्तकम तदेव। अभी हमने बताया था कि तटस्थ लक्षण उस लक्षण को कहते हैं जो उस वस्तु को अन्य वस्तु से पृथक करता है, परंतु वह लक्षण उस वस्तु के उत्पत्ति काल और उस वस्तु के प्रलय काल में नहीं होता, उसे हम तटस्थ लक्षण कहते हैं। उदाहरण हमने बताया था गंधवत्वम पृथ्वी लक्षणम, कि पृथ्वी का गंधवती होना यह लक्षण जो है वो तटस्थ लक्षण है। यह पृथ्वी जब उत्पन्न होती है तब पृथ्वी में गंध नहीं होती, फिर बाद में उत्पन्न होने के पश्चात कुछ समय के पश्चात समवाय संबंध से पृथ्वी में गंध आती है। तो यह जो लक्षण है पृथ्वी का गंधवती होना, यह लक्षण पृथ्वी को अन्य वस्तुओं से तो पृथक करता है, परंतु यह पृथ्वी के लक्ष्य काल तक या पृथ्वी के उत्पत्ति काल तक और प्रलय काल तक नहीं होता। तो ब्रह्म का तटस्थ लक्षण क्या होगा? ब्रह्म का लक्षण है जगत जन्मादि कारणत्वम। ब्रह्मणी च जगत जन्मादि कारणत्वम। जब हम ब्रह्म को जगत का कारण कहते हैं तो यह उसका तटस्थ लक्षण होता है।
क्योंकि ब्रह्म जब निर्गुण स्वरूप में होता है, उसमें जगत जन्मादि कारणत्व नहीं होता। ब्रह्म ना तो जगत का कार्य है, ना ही जगत का कारण है निर्गुण रूप में। पर जब वह सगुण रूप में होता है, तब वह जो है वो विष्णु, शिव और ब्रह्मा के रूप में जगत का उत्पत्ति, स्थिति और संहार का कारण बनता है। इसीलिए यह जो लक्षण है वह ब्रह्म का तटस्थ लक्षण है। और ब्रह्म का स्वरूप लक्षण हमने आपको बताया कि सतरूप, चित्रूप और आनंद रूप होना, सत्ता, चेतना और आनंद, ये ब्रह्म का स्वरूप लक्षण है। और ब्रह्म का तटस्थ लक्षण क्या है? ब्रह्म जगत का कारण है, ब्रह्म जगत की उत्पत्ति, स्थिति और लय का कारण है। यही द्वितीय ब्रह्मसूत्र में कहा गया है। पहला ब्रह्मसूत्र क्या है? अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। आइए हम ब्रह्म को जानते हैं। फिर ब्रह्म किसको कहते हैं? तो ब्रह्म का तटस्थ लक्षण देते हैं, जन्माद्यस्य यतः। यतः यस्मात्, अर्थात जिस कारण से, यतः का मतलब है जिस कारण से, जन्मादि, जन्म, उत्पत्ति, उत्पत्ति और प्रलय, भंग जिससे होता है, अस्य इस जगत का, जिससे इस विश्व का अस्य जगत है, इस जगत का उत्पत्ति, स्थिति और संहार होता है, उसको हम कहते हैं तटस्थ लक्षण। तो ये ब्रह्म को अन्य वस्तुओं से पृथक करता है। इस विश्व में सभी वस्तुएं कार्य हैं, मैं, आप, घट, पट इत्यादि समस्त वस्तुएं कार्य हैं। इन सभी वस्तुओं का जो को उत्पन्न करने वाला, उनको पालन करने वाला और उनको नष्ट करने वाला ब्रह्म है। यह अन्य वस्तुओं से पृथक करता है, परंतु यह ब्रह्म का जो लक्ष्य काल है, अर्थात ब्रह्म का जो निर्गुण अवस्था है, उसमें यह लक्षण नहीं होता। अब हम देखते हैं ब्रह्म का जगत कारणत्व। अभी हमने कहा कि ब्रह्म का जो जगत कारण होना है, जगत के प्रति कारण होना है, वह ब्रह्म का तटस्थ लक्षण है। तो ब्रह्म जगत का कारण कैसे है? पहले तो हम जानते हैं कि कारण कहते किसको है। कार्य नियत पूर्ववृत्ति कारणम, कार्य से पहले जो होता है उसे हम कारण कहते हैं। उदाहरण के लिए घड़ा जो है, उस घड़े से पहले कुमार होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि कुमार से पहले घड़ा हो, नहीं, कुमार घड़े से पहले कुमार होता है, घड़े से पहले मिट्टी होती है, इसलिए मिट्टी और कुमार जो है वो घड़े के प्रति कारण है। उसी प्रकार जब ये जगत है तो यह जगत जो है वो ब्रह्म से, इस जगत से पहले ब्रह्म है, इस सृष्टि से पहले ब्रह्म है, इसलिए ब्रह्म इस सृष्टि का कारण है। पर यह जो ब्रह्म है यह इस सृष्टि का कारण कैसा है? अब यहाँ पर हम एक चीज़ और देखते हैं कि जो कारण है वह दो प्रकार का होता है, एक होता है उपादान कारण और एक होता है निमित्त कारण। उपादान कारण किसको कहते हैं? वह वस्तु जिससे कार्य उत्पन्न होता है, जैसे मिट्टी घट का कारण है, स्वर्ण आभूषण का कारण है। ये this is the material cause, इसे हम कहते हैं उपादान कारण। अर्थात कोई भी वस्तु जिससे कार्य उत्पन्न होता हो तो वो जो मटेरियल है, वो जो वस्तु है जिससे वस्तु उत्पन्न हो रही है, उसको हम कहते हैं उपादान कारण।
दूसरा होता है निमित्त कारण, एफिशिएंट कोज, अर्थात यह कोई चेतन होता है, कोई कॉन्शियस एलिमेंट होता है, कोई मनुष्य होता है या कुछ भी ऐसी चीज जो चेतन है, जो उस उपादान वस्तु में क्रिया करके कार्य को उत्पन्न करती है। उदाहरण के लिए घड़े के प्रति मिट्टी कारण तो है, पर मिट्टी में क्रिया उत्पन्न कौन करता है? कुम्हार। इसलिए कुम्हार क्या हो गया? निमित्त कारण है। उसी प्रकार स्वर्ण से आभूषण तो बनता है, पर स्वर्ण में क्रिया कौन करता है? तो वो जो क्रिया करने वाला है उसको हम कहते हैं एफिशिएंट कोज, निमित्त कारण, वो स्वर्णकार है। तो इस प्रकार कारण के दो भेद हमने देखे और कारण किसको कहता है यह देखा। अब ब्रह्म इस जगत के प्रति कारण है, ब्रह्म इस जगत के प्रति कारण है क्योंकि जगत से पहले ब्रह्म की सत्ता है, ब्रह्म जगत से पहले रहता है, इसलिए जगत के प्रति ब्रह्म कारण है। पर यह कैसा कारण है? तो यह ब्रह्म जो है वो जगत के प्रति कारण है, अभिन्न निमित्तोपादान कारण, अर्थात अभिन्न मतलब एक, भिन्न नहीं है। निमित्त और उपादान कारण दोनों ही ब्रह्म है, अलग अलग नहीं है। जैसे आपने घड़े को देखा था तो घड़े के प्रति उपादान कारण क्या है? मटेरियल कोज क्या है? मिट्टी। और निमित्त कारण क्या है? कुम्हार। परंतु जब हम जगत की बात करते हैं, जब हम सृष्टि की बात करते हैं, तो दोनों कारण निमित्त और उपादान कारण ब्रह्म ही है। मुंडकोपनिषद में इसका बहुत ही अच्छा दृष्टांत दिया है। यथोर्णनाभि सृजते गृह्यते च यथा पृथिव्याम औषधयः संभवन्ति यथा सतः पुरुषात् केशलोमानि तथा अक्षरात् संभवती है विश्वम। अर्थात यथोर्णनाभि कि जिस प्रकार मकड़ी जो है वो अपने जाल के प्रति कारण है, उसी प्रकार इस जगत के प्रति ब्रह्म कारण है। कैसे कि मकड़ी अपने जाल को जब बुनती है तो क्या मकड़ी जाल को बुनने के लिए अलग से मटेरियल लाती है, अलग से उपादान लाती है? नहीं लाती। वो अपने शरीर में से ही, अपने लार्वा से ही उस जाल का निर्माण करती है और अपनी चेतना से खुद ही उसका निमित्त कारण बन जाती है। तो मकड़ी जिस प्रकार निमित्त और उपादान कारण जाल के प्रति है, उसी प्रकार ब्रह्म जो है वो निमित्त और उपादान कारण है जगत के प्रति। माया की दृष्टि से उपादान कारण हो जाता है और ईश्वर की दृष्टि से निमित्त कारण हो जाता है। यथा पृथिव्याम औषधयः संभवन्ति, कि जिस प्रकार पृथ्वी से पौधे उत्पन्न होते हैं, अब पौधा जो है पृथ्वी को पौधा उत्पन्न करने के लिए अलग से मटेरियल लाने की आवश्यकता नहीं है, अलग से उपादान लाने की आवश्यकता नहीं है, वह अपने अंदर अपनी ही मिट्टी से पौधे को उत्पन्न कर देती है। और पृथ्वी जो है अपनी चेतना से उसके प्रति निमित्त कारण होती है। इस प्रकार पृथ्वी भी निमित्त और उपादान कारण है पौधे के प्रति। अब जैसे यथा सतह पुरुषात केश लोमानी, कि मनुष्य जो है वो अपनी दाढ़ी और मूछों के प्रति, दाढ़ी और जो मूछ होती है उनके प्रति मनुष्य जो है वही उपादान कारण है। क्या मनुष्य को अपनी दाढ़ी और मूछों को उगाने के लिए अलग से उपादान वस्तु को लाना पड़ता है?
नहीं लाना पड़ता, अर्थात उसके मांसपेशियों से वह उत्पन्न होती है। इसलिए अपने शरीर से तो वह उपादान कारण बन जाता है। और क्या मृत व्यक्ति की दाढ़ी और मूछ बढ़ेगी? नहीं बढ़ेगी। अर्थात उसके अंदर जो चेतना है, वो उसके अंदर जो आत्मा है, वो निमित्त कारण है। इसलिए मनुष्य जो है वो अपनी दाढ़ी और मूछों के प्रति उपादान और निमित्त कारण दोनों है। उसी प्रकार ब्रह्म जो है वो ईश्वर बनकर के निमित्त कारण बनता है और ब्रह्म अपनी शक्ति माया से उपादान की दृष्टि से इस जगत को उत्पन्न करता है। इसलिए ब्रह्म जो है वही उसका उपादान और निमित्त कारण दोनों है। अब हमने अभी तक यह देखा कि ब्रह्म जो है उसको क्या कहा जाता है, आत्मा को ही ब्रह्म क्यों कहा जाता है, ब्रह्म का स्वरूप लक्षण क्या है, ब्रह्म का तटस्थ लक्षण क्या है। आगे हम इसी पे ही चर्चा करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।